नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त केबी और आइए 28 फरवरी 2020 के करंट अफेयर की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले क्विज, और जो लोग प्रश्नों का उत्तर नहीं देते हैं कम से कम वे कमेंट सेक्शन में ये जरूर बताएं कि क्विज में उनके कितने प्रश्न सही हुए, तो इससे मुझे भी थोड़ा सा पता चलेगा कि आप कितनी तैयारी कर रहे हैं या आपकी तैयारी कैसी है। तो पहला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में भारत के कार्यकारी निदेशक कौन बने? तो यहाँ पर भारत के कार्यकारी निदेशक पिछले वर्ष नियुक्त किए गए थे, इनका नाम है सुरजीत भल्ला। अगला प्रश्न है, Lal Bahadur Shastri politics and beyond पुस्तक के लेखक कौन है? तो लाल बहादुर शास्त्री जी जो कि भारत के दूसरे प्रधानमंत्री थे और इनके जीवन पर आधारित एक पुस्तक को लिखा है संदीप शास्त्री जी ने। काजेंड 2019 सैन्य अभ्यास का आयोजन कहाँ पर हुआ? तो ये अभ्यास होता है कजाकिस्तान और भारत के बीच में, और 2019 में इसका आयोजन किया गया था उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में। रीयूनियन द्वीप किस महासागर में स्थित है? तो रीयूनियन द्वीप की बात करते हैं तो इस पे अधिकार है फ्रांस का, लेकिन यह जो द्वीप है वह आपको मिलेगा हिंद महासागर में। मॉरिशस के पास में यह द्वीप है छोटा सा, जिस पे अधिकार है फ्रांस का। रॉयल अल्बर्ट हॉल जो कि है लंदन में, तो यहाँ पर प्रदर्शित पहली गैर अंग्रेजी फिल्म कौन सी थी? यानी कि ऐसे फिल्म जो कि अंग्रेजी भाषा में मूल रूप से नहीं थी, तो वह फिल्म थी बाहुबली। कौन सी फिल्म? बाहुबली द बिगनिंग, यानी कि बाहुबली प्रथम। भारत के पैंसठवें ग्रैंड मास्टर कौन बने? तो भारत के पैंसठवें ग्रैंड मास्टर हैं रौनक साधवानी, जो कि हैं महाराष्ट्र के नागपुर से। जोको विडोडो किस देश के राष्ट्रपति हैं? तो जोको विडोडो ये राष्ट्रपति हैं इंडोनेशिया के। कहाँ के हैं? इंडोनेशिया के राष्ट्रपति हैं। और इंडोनेशिया के बारे में आपको ये याद रखना है कि इसकी राजधानी है जकार्ता में, लेकिन अब ये बोर्नियो आइलैंड के ईस्ट कालीमंतन पे अपनी राजधानी को शिफ्ट करने का प्लान बनाए हैं। रोनाल्डो सिंह किस खेल से संबंधित हैं? तो रोनाल्डो सिंह के बारे में आपको याद रखना है कि ये साइकिलिंग से संबंधित हैं, यानी कि ये साइकिल चलाते हैं। और साइकिलिंग के एक और खिलाड़ी का नाम आपको याद रखना है जो कि है एसो एल्बेन। क्या नाम है इनका? एसो एल्बेन, और ये है अंडमान व निकोबार से। फीड आवर फ्यूचर प्रोग्राम किसके द्वारा शुरू किया गया? तो भारत में मुख्य रूप से कुपोषण और भुखमरी की समस्या को समाप्त करने के लिए संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा ये प्रोग्राम शुरू किया गया था। जापान के नए राजा कौन बने? तो जापान के नए राजा बने थे पिछले वर्ष, इनका नाम है सम्राट नारुहितो। और जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो है। शिंजो आबे यहाँ के वर्तमान में पीएम हैं। और जब ये नए राजा बने थे उसके कुछ समय पहले रीवा नामक नए युग की शुरुआत हुई थी जापान में।
कंटास एयरवेज किस देश की एयरलाइंस है? तो कंटास एयरवेज की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये एयरलाइंस है ऑस्ट्रेलिया की। कहाँ की? ऑस्ट्रेलिया की यह एयरलाइंस है। व्यापार सुगमता सूचकांक, बात हो रही है ease of doing business index की, तो इसमें भारत का स्थान क्या था 2019 में? तो सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि ये सूचकांक विश्व बैंक जारी करता है और इसमें भारत का स्थान रहा था 63। क्या रहा था? 63। और अगर हम बात करते हैं इसमें पहले स्थान पे कौन रहा, तो न्यूजीलैंड रहा था इसमें पहले स्थान पर। पी एस श्रीधरन पिल्लई किस राज्य के राज्यपाल हैं? तो पिछले वर्ष इनकी नियुक्ति हुई थी और ये राज्यपाल हैं मिजोरम के। कहाँ के? मिजोरम के राज्यपाल हैं। लखनऊ डिक्लेरेशन में अफ्रीका के कितने देश शामिल थे? तो लखनऊ डिक्लेरेशन जिसको डिफेंस एक्सपो के 11वें संस्करण में जो कि आयोजित किया गया लखनऊ में, उसमें इसको स्वीकार किया गया था और इसमें अफ्रीका महाद्वीप के 50 देश शामिल हैं। सांस्कृतिक बसंत उत्सव का आयोजन किस शहर में किया गया? तो यह एक सांस्कृतिक प्रोग्राम है जिसका आयोजन किया गया गुजरात की राजधानी गांधीनगर में। कहाँ पर? गुजरात की राजधानी गांधीनगर में, जहाँ पर सी एम एस के कॉप थर्टीन का भी आयोजन किया गया था। लोसार उत्सव फरवरी माह में किस राज्य में मनाया गया? तो लोसार उत्सव मैंने आपको बताया था कि ये जो तिब्बत समुदाय के लोग हैं उनका नया त्यौहार होता है और जनवरी में यह लद्दाख में मनाया गया था और अब मनाया गया है हिमाचल प्रदेश में। जानेज जनसा किस देश के नए प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए? तो ये नए प्रधानमंत्री बने हैं स्लोवेनिया के। कहाँ के? स्लोवेनिया के। तो स्लोवेनिया की राजधानी क्या है ये आपको बताना है नीचे कमेंट सेक्शन में। दुनिया के दूसरे सबसे युवा अरबपति कौन बने? यानी कि बात हो रही है यहाँ पर बिलेनियर की। तो पिछले वर्ष हम लोगों ने डिस्कस किया था काइली जेनर के बारे में। काइली जेनर जो कि है यूएसए की, तो ये दुनिया की पहली सबसे युवा अरबपति बनी थी, सेल्फ मेड बिलेनियर, यानी कि जिन्होंने स्वयं अपने आप को एक अरबपति के रूप में स्थापित किया हो। तो काइली जेनर थी, सबसे पहले 22 वर्ष की आयु में ये बनी थी। और अब भारत के जो ओयो कंपनी है, ओयो रूम्स के बारे में आपने जरूर सुना होगा, तो ओयो कंपनी के जो संस्थापक हैं इनका नाम है रितेश अग्रवाल। ये बने हैं 24 साल की उम्र में दुनिया के दूसरे सबसे कम आयु के अरबपति। दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों में भारत का स्थान क्या है? तो ये रिपोर्ट अभी फरवरी माह में ही आई थी, जिसमें दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर रहा था गाजियाबाद। तो इस सूची में देशों की अगर हम लोग बात करते हैं तो देशों में पहला स्थान रहा बांग्लादेश का, दूसरे स्थान पे था पाकिस्तान और तीसरे स्थान पे इसमें रहा था कौन सा देश?
वो मुझे याद नहीं है। भारत का स्थान था इसमें पांचवा। कौन सा था? पांचवा स्थान था। हज्जा अल मंसूरी आईएसएस यानी कि बात हो रही है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की, तो यहाँ पर पहुँचने वाले किस अरब देश के ये पहले व्यक्ति थे? तो अरब देशों की बात हो रही है तो ये पहले व्यक्ति थे संयुक्त अरब अमीरात के। कहाँ के? संयुक्त अरब अमीरात के। तो कितने आपके सही हुए यह आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें, क्योंकि एक वीडियो को बनाने में काफ़ी ज़्यादा समय लगता है। तो अगर आप लोग शेयर करेंगे, लाइक करेंगे तो हमें भी अच्छा लगेगा और हमें भी ये प्रेरणा मिलेगी कि हम आपके लिए और बेहतर कंटेंट बना सकें। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के करंट अफेयर की। टेनिस खिलाड़ी मारिया शारापोवा ने संन्यास की घोषणा की, तो वे किस देश से संबंधित हैं? तो मारिया शारापोवा की बात करते हैं तो ये रूस की टेनिस खिलाड़ी थी और अब इन्होंने संन्यास की घोषणा की है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। पाँच ग्रैंड स्लैम खिताब ये जीत चुकी हैं। ग्रैंड स्लैम का मतलब क्या होता है? जैसे कि Australian Open, French Open, Wimbledon और एक होता है यूएस ओपन। तो 2004 में पहली बार इन्होंने विम्बलडन जीता था, 2006 में फिर इन्होंने जीता यूएस ओपन, 2008 में फिर इन्होंने जीता ऑस्ट्रेलियन ओपन और 2012 में फ्रेंच ओपन जीता था। फ्रेंच ओपन 2012 और 2014 में इन्होंने जीता था। 2016 में इन्हें 15 माह के लिए प्रतिबंधित भी किया गया था नशीली दवाओं के सेवन के कारण। तो याद रखिएगा मारिया शारापोवा के बारे में, जो कि रूस की टेनिस खिलाड़ी थी। आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत राज्य से बाहर इलाज कराने वाले व्यक्तियों की सूची में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा? अब यहाँ पर इस प्रश्न में पूछा क्या जा रहा है, आयुष्मान भारत योजना के बारे में आप सभी को पता होगा, जिसे हम प्रधानमंत्री जन औषधि योजना के नाम से भी जानते हैं। 2018 में इसे लॉन्च किया गया था और इसमें लक्ष्य रखा गया था कि देश के 10 करोड़ परिवारों को 5 लाख रुपए की स्वास्थ्य बीमा कवर दिया जाएगा द्वितीयक और तृतीयक प्रकार की बीमारियों के लिए। तो इसमें होता क्या है कि जो प्रवासी लोग होते हैं, यानी कि जिनका कोई फिक्स स्टेट नहीं होता है, या फिर ऐसे राज्यों के व्यक्ति जहाँ पर बीमारियों के इलाज के लिए सुविधा उपलब्ध नहीं है, तो उन व्यक्तियों के पास में ये सुविधा थी कि वह किसी दूसरे स्टेट में जा करके अपना इलाज करवा सकते थे। तो यहाँ पर यही प्रश्न पूछा जा रहा है कि किस राज्य से सबसे ज़्यादा व्यक्ति दूसरे राज्य में इलाज करवाने गए आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत। तो इस सूची में पहले स्थान पर रहा है मध्य प्रदेश। तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट होगा। राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की गई। इसमें उत्तर प्रदेश दूसरे और बिहार रहा है तीसरे स्थान पर। किस मंत्रालय द्वारा market intelligence and early warning system web portal को लॉन्च किया गया? तो ये लॉन्च किया खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय ने। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। और केंद्रीय मंत्री हरसिमरत कौर बादल, जो कि खाद्य प्रसंस्करण मंत्री हैं, इन्होंने इस पोर्टल को लॉन्च किया है। अब ये वेब पोर्टल है क्या? तो इसके बारे में अगर हम लोग बात करें तो मान लीजिए ये पोर्टल हो गया, तो पोर्टल पर आपको जो हमारी टॉप क्रॉप्स होती हैं, यानी कि टमाटर हो गया, प्याज हो गया, आलू हो गया, तो इनके मूल्यों की निगरानी की जाएगी। आपने कई बार देखा होगा कि इनके दाम काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं, तो इसीलिए इनकी निगरानी की जाएगी। और जब इनकी आधिक्य होगी यानी कि अधिकता होगी तो उस दौरान मूल्य को स्थिर रखने के लिए ऑपरेशन ग्रीन के अंतर्गत यहाँ पर अलर्ट भी जारी किया जाएगा। इस पोर्टल पे अलर्ट भी जारी होगा। ऑपरेशन ग्रीन की बात करें तो 2018-19 का जो बजट पेश हुआ था उसमें ऑपरेशन फ्लड के दौरान ऑपरेशन ग्रीन की घोषणा की गई थी। सरकार ने यहाँ पर 500 करोड़ रुपए आवंटित किए थे, जिसके अंतर्गत वैल्यू चेन, उत्पादन संगठन किसानों के लिए और लॉजिस्टिक आदि की व्यवस्था की गई थी। और याद रखिएगा, हरसिमरत कौर बादल जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी है पंजाब का भटिंडा। प्रत्येक वर्ष विश्व गैर सर, सरकारी संगठन दिवस, यानी कि बात हो रही है वर्ल्ड एनजीओ डे की, तो ये कब मनाया जाता है? तो ये होता है प्रत्येक वर्ष 27 फरवरी को। तो इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अब यह दिवस मनाया क्यों जाता है? तो जो लोग होते हैं उनको एनजीओ में सक्रिय रूप से शामिल होने के लिए और एनजीओ के साथ सरकारी और निजी क्षेत्र के जो कंपनियां होती हैं या जो क्षेत्र होते हैं वे मिलकर के काम कर सकें, इसको प्रोत्साहित करने के लिए यह दिवस 27 फरवरी को मनाया जाता है। 2014 में संयुक्त राष्ट्र, यूरोपीय यूनियन के जो देश हैं और उसके अलावा अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के द्वारा यह मनाया गया था। 26 फरवरी 2020 को किसके द्वारा ईज 3.0 को लॉन्च किया गया? तो ईज 3.0 को लॉन्च किया गया वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी के द्वारा। तो इस प्रश्न का ऑप्शन भी करेक्ट होगा। ईज का मतलब है enhanced access and service excellence. तो यह एक प्रकार से जो हमारे सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक हैं उनका अपग्रेडेशन है और इसके माध्यम से जो भी ग्राहक हैं उन तक बैंकों की जो पहुंच है उसको आसान बनाया जाएगा और बैंकिंग तकनीकी को और स्मार्ट किया जाएगा। साथ ही साथ इसके अंतर्गत पेपरलेस और डिजिटल बैंकिंग को बढ़ावा दिया जाएगा। निर्मला सीतारमन जी के बारे में आपको ये याद रखना है कि ये कर्नाटक से राज्यसभा के सांसद हैं, ये लोकसभा से सांसद नहीं है। वहीं पर अनुराग ठाकुर एमएसएमई मामलों के लिए, सॉरी, वित्त मामलों के लिए राज्य मंत्री हैं। फरवरी 2020 में किस सागर में स्थित योंगल ब्लू होल में 8000 वर्ष पुराना कार्बन पाया गया? तो ये जो 8000 वर्ष पुराना कार्बन है ये आपको मिला है दक्षिण चीन सागर में। तो इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अगर हम बात करते हैं योंगल ब्लू होल की, तो इसकी गहराई है 300 मीटर। अब ब्लू होल आप ये मत समझिएगा तारों वाला, ये ब्लू होल मुख्य रूप से मान लीजिए ये हो गया कोई सागर, यहाँ पर आइए, ये हमारा है दक्षिण चीन सागर जो कि ब्रुनेई, इसके अलावा मलेशिया, वियतनाम, चीन, फिलीपींस के साथ में अपनी सीमा साझा करता है। तो ये समुद्र में एक क्षेत्र होता है, कहाँ पर? सागर में एक क्षेत्र होता है जो कि हमारे ऑर्गेनिक चट्टानों के अपघटन से निर्मित होता है। और इसकी बात करते हैं यानी कि ब्लू होल की, तो ये आसपास के सागर के जल से डिफरेंट होता है, यानी कि यहाँ का जो जल होता है वह आसपास के सागर के जल से डिफरेंट होता है। तो पोंगल ब्लू होल में 8000 वर्ष पुराना कार्बन मिला है और ये है दक्षिण चीन सागर में। एनटीपीसी कुल कितने राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों में 25 continuous ambient air quality monitoring station के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करेगा? तो इनके द्वारा निर्माण किया जाएगा छह राज्य और तीन यूनियन टेरिटरीज में। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। तो सबसे पहले ये समझिए ये है क्या। तो यह मुख्य रूप से एक स्टेशन होंगे और इस स्टेशन के माध्यम से उस राज्य की या जहां पर यह स्थापित किया जाएगा वहां पर वायु की गुणवत्ता क्या है इसको मेजर किया जाएगा। तो एनटीपीसी ने सीपीसीबी यानी कि सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, बात हो रही है केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की, इसके साथ में एक एमओयू पर हस्ताक्षर किया है और 80 करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता दी जाएगी एनटीपीसी के द्वारा इनके निर्माण में। अब आपको ये याद नहीं रखना है कहाँ पर बनेंगे, फिर भी थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं। ग्वालियर मध्य प्रदेश, रांची हो गया झारखंड, पटना बिहार, यूपी में चार बनेंगे, लखनऊ राजधानी में, इसके अलावा वाराणसी में, फिर बनेगा इलाहाबाद में और एक बनेगा कानपुर में, तो चार बनेंगे। पिपरी चिंचवड ये है महाराष्ट्र में और मदुरै में इसका निर्माण किया जाएगा। वहीं पर अगर हम यूटीज़ की बात करते हैं तो यूटीज़ में सिलवासा, दमन और पोर्ट ब्लेयर में इसका निर्माण किया जाएगा। एनटीपीसी का मुख्यालय आपको मिलेगा नई दिल्ली में। भारत सरकार के अधीन यह एक महारत्न कंपनी है और इसके चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं गुरदीप सिंह। फरवरी 2020 में पहला भारतीय प्रोटीन दिवस यानी कि इंडिया प्रोटीन डे कब मनाया गया? तो ये मनाया गया है 27 फरवरी को। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। प्रोटीन का क्या लाभ होता है, इसके प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए इस दिवस की शुरुआत की गई है। राज्य स्तरीय सार्वजनिक स्वास्थ्य पहल जो कि है राइट टू प्रोटीन, तो इसके अंतर्गत पहली बार भारतीय प्रोटीन दिवस मनाया गया। और थीम इसकी है प्रोटीन में क्या है, थीम इसकी है प्रोटीन में क्या है। किस भाषा के उपन्यास कुसुम बले को अंग्रेजी अनुवाद के लिए साहित्य अकादमी अनुवाद पुरस्कार दिया जाएगा? तो बात हो रही है साहित्य अकादमी ट्रांसलेशन अवार्ड की। तो कुसुम बले उपन्यास की बात करें तो ये लिखा गया है मूल रूप से कन्नड़ भाषा में। तो इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। साहित्य अकादमी पुरस्कार जो कि 22 भाषाओं में दिया जाता है, तो यहाँ पर कन्नड़ भाषा के लिए, कन्नड़ भाषा नहीं अंग्रेजी भाषा के लिए ये पुरस्कार मिलेगा कुसुम बले नॉवेल को। कुसुम बले नॉवेल को कन्नड़ भाषा में लिखा है देवानूर महादेवा ने। किसने? देवानूर महादेवा ने। और अंग्रेजी में इसका अनुवाद किया सुजैन डेनियल ने। तो साहित्य अकादमी ट्रांसलेशन पुरस्कारों की घोषणा की गई चंद्रशेखर काम्बर जी के द्वारा, जो कि इसके अध्यक्ष हैं। चलिए आपको बताना है कि साहित्य अकादमी पुरस्कार पिछले वर्ष हिंदी और अंग्रेजी भाषाओं के लिए किसे मिला था? हिंदी और अंग्रेजी भाषाओं के लिए किसे मिला था? तो ये आप वह नॉवेल देख सकते हैं।
कैप्री ग्लोबल कैपिटल लिमिटेड ने किसके लिए उड़ान योजना शुरू करने की घोषणा की है? तो ये उड़ान योजना शुरू करेंगे महिला उद्यमियों के लिए, यानी कि वुमेन एंटरप्रेन्योर के लिए। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अब ये योजना है क्या? तो कैप्री ग्लोबल कैपिटल लिमिटेड ने ये घोषणा की कि हम छोटे और मध्यम उद्यमों के लिए जो भी महिला उद्यमियां हैं उनको व्यापार के उद्देश्य से 40 लाख रुपए तक का ऋण देंगे। और इन्होंने इसमें टाइम पीरियड भी रखा है कि 10 से 15 वर्षों के लिए यह ऋण होगा और इसमें जो ब्याज होगा उसकी दर भी काफ़ी कम होगी। क्राइटेरिया जो इसमें रखी गई है कि महिला की आयु 18 से 45 वर्ष की होनी चाहिए और जिस उद्यम के लिए यानी कि जिस व्यापार के लिए वह लोन ले रही है या तो उसकी वो ओनर हो, मालकिन हो या फिर उसकी सह मालकिन हो, और साथ ही साथ उसे 12 वर्षों का व्यापार में अनुभव होना चाहिए। तो 12 वर्ष 18 आयु है, 12 वर्ष का अनुभव होना चाहिए, मतलब अगर 6 साल से कोई कर रहा है तो उसे यह लोन मिलेगा। कैप्री ग्लोबल कैपिटल लिमिटेड की बात करें तो यह एक नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है जिसका मुख्यालय आपको मिलेगा मुंबई में। फरवरी 2020 को किसके द्वारा बड़ौदा स्टार्टअप बैंकिंग पहल को लॉन्च किया गया? तो ये लॉन्च किया गया है वित्त सचिव राजीव कुमार जी के द्वारा। तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अब ये स्कीम है क्या? तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने ये टारगेट रखा है कि जो नए स्टार्टअप होते हैं वे हमारे सहयोगी बनेंगे, यानी कि उनको व्यापार के लिए हम ऋण देंगे। और इस प्रकार से इन्होंने अगले दो वर्षों में 2000 से अधिक स्टार्टअप से जुड़ने का लक्ष्य बनाया है। बड़ौदा स्टार्ट बड़ौदा बैंक की बात करें तो इसकी स्थापना 20 जुलाई 1908 को हुई थी। मुख्यालय है गुजरात के शहर बड़ोदरा में। अध्यक्ष हैं हसमुख आधिया और एमडी और सीईओ तो अभी बने हैं, इनका नाम है संजीव चड्ढा। टैगलाइन इसकी क्या है? तो टैगलाइन है इंडियाज इंटरनेशनल बैंक। तो ये है राजीव कुमार जी। फरवरी 2020 में किस देश ने यूएनएचआरसी, बात हो रही है संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग की, यानी कि United Nation Human Right Commission की, तो इसके युद्ध अपराध पर प्रस्ताव से खुद को बाहर किया। तो ये बाहर किया है श्रीलंका ने। तो इस प्रश्न का ऑप्शन भी करेक्ट होगा। अब थोड़ा सा अगर आपने वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ा होगा तो आप समझ पाएंगे, अदरवाइज अगर आपने वर्ल्ड हिस्ट्री नहीं पढ़ा है तो आप केवल ज्ञान के लिए पढ़ सकते हैं, काफ़ी आपको अच्छा लगेगा या फिर कह सकते हैं आनंद आएगा विश्व इतिहास को पढ़ते हुए। तो आते हैं अपने प्रश्न पर। 2009 में जो श्रीलंका में गृह युद्ध हुआ था वह समाप्त हुआ था और उस दौरान श्रीलंका की सेना ने तमिल टाइगर्स को हराया था। तो बाद में यानी कि 2009 के बाद श्रीलंका के कुछ समूहों के द्वारा ये कहा गया कि इस युद्ध के दौरान जो श्रीलंका की सरकार के सैनिक थे उन्होंने बहुत सारे तमिल लोगों को मार दिया। तो इसके लिए संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद ने एक प्रस्ताव पारित किया था 2015 में। तो अब श्रीलंका ने इस प्रस्ताव से खुद को अलग कर लिया है और इन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट का एक हम पैनल बनाएंगे जिसमें कुछ जज शामिल होंगे और उनके द्वारा एक बार फिर से इसका इन्वेस्टिगेशन किया जाएगा। United Nation human right commission की बात करें तो इसकी स्थापना मार्च 2006 में हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? जिनेवा में है और कोली सेक इसके अध्यक्ष हैं। एक इसी प्रकार की बॉडी और है जो कि है ह्यूमन राइट एससीआर, क्या है? एससीआर यानी कि कमीशन फॉर रिफ्यूजी, तो इसका भी मुख्यालय है जिनेवा में। और श्रीलंका की बात करें तो राजधानी श्री जयवर्धनेपुरे कोट्टे है। गोतबाया राजपक्षे यहाँ के राष्ट्रपति हैं और महिंद्रा राजपक्षे यहाँ के पीएम हैं। एक भारत श्रेष्ठ भारत के अंतर्गत राष्ट्रीय एकता शिविर का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो इसका आयोजन किया गया सिक्किम में। तो इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। ध्यान रखिएगा कि एक भारत श्रेष्ठ भारत के अंतर्गत कई राज्यों को दूसरे राज्यों के साथ में जोड़ा गया है और ये प्रश्न अक्सर परीक्षाओं में पूछा जाता है, तो इनमें से आपको सारे एकदम से रटे हुए होने चाहिए। पंजाब को जोड़ा गया आंध्र प्रदेश के साथ में, दिल्ली को जोड़ा गया है सिक्किम के साथ में, राजस्थान को असम के साथ में, लद्दाख और जम्मू कश्मीर को तमिलनाडु के साथ, उत्तराखंड को कर्नाटक के साथ, हिमाचल प्रदेश को केरल और उत्तर प्रदेश को जोड़ा गया है मेघालय और अरुणाचल प्रदेश के साथ में। सिक्किम की बात हुई है तो यहाँ पर आप मैप में देख सकते हैं सिक्किम, जो कि पश्चिम बंगाल राज्य के साथ में और चीन, नेपाल और भूटान के साथ में अपनी सीमा साझा करता है। राजधानी यहाँ की है गंगटोक। यहाँ के वर्तमान में राज्यपाल हैं गंगा प्रसाद जी और यहाँ के वर्तमान में CM हैं प्रेम सिंह तमांग। लोकसभा में एक, राज्यसभा में एक और यहाँ की विधानसभा में बत्तीस सीटें हैं और प्रेम सिंह तमांग की पार्टी है सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा। 11 अप्रैल 2020 को पहला कृत्रिम बुद्धिमत्ता सम्मेलन, यानी कि बात हो रही है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कॉन्क्लेव की, तो ये आयोजित, जिसका नाम होगा रेज 2020, तो ये कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो ये आयोजित होगा नई दिल्ली में। तो इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अब ये प्रोग्राम है क्या? तो इसका पूरा नाम है responsible artificial intelligence for social empowerment, यानी कि जो हमारे सामाजिक मुद्दे हैं उनको किस प्रकार से कृत्रिम बुद्धिमत्ता की मदद से सॉल्व किया जाएगा, इसके ऊपर पहली बार कृत्रिम बुद्धिमत्ता सम्मेलन रेज 2020 का आयोजन इलेक्ट्रॉनिक्स व आईटी मंत्रालय के द्वारा किया जाएगा। तो पीएम नरेंद्र मोदी इसका उद्घाटन करेंगे। और अगर हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स व आईटी मंत्री की, तो ये है रविशंकर प्रसाद, जो कि न्याय और कानून मंत्री भी हैं, पटना साहिब से ये सांसद हैं। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का वर्ष किसने घोषित किया है? तो ये घोषित किया है तेलंगाना की सरकार ने।
एक ट्रांसजेंडर महिला को संयुक्त राष्ट्र प्रतिनिधि मंडल में शामिल करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना? तो ये पहला देश बना है हमारा पड़ोसी पाकिस्तान। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। यहाँ पर आयशा मुगल, नाम भी याद रखिएगा, इनका नाम है आयशा मुगल। दरअसल हुआ क्या कि अभी जिनेवा में संयुक्त राष्ट्र का एक महिलाओं के विरुद्ध सभी प्रकार के भेदभाव के उन्मूलन के लिए एक सम्मेलन का आयोजन किया गया। तो इस सम्मेलन में पाकिस्तान का जो प्रतिनिधि मंडल गया था उसमें आयशा मुगल शामिल थी। तो ये है आयशा मुगल, ध्यान रखिएगा नाम इनका। और पहला देश बन गया है पाकिस्तान जिसने एक ट्रांसजेंडर को यहाँ पर भेजा है। तो चलिए अब कल के प्रश्नों का उत्तर जान लेते हैं। मैंने आपसे पूछा था किस देश की जनगणना में पहली बार एलजीबीटी समुदाय को काउंट किया जाएगा? तो एलजीबीटी समुदाय को काउंट किया जाएगा नेपाल में, पड़ोसी देश नेपाल में। किस राज्य में बीदर हवाई अड्डे का उद्घाटन किया गया? तो बीदर हवाई अड्डे का उद्घाटन कहाँ पर हुआ? तो ये हुआ है कर्नाटक में। और कलबुर्गी हवाई अड्डे का भी उद्घाटन किया गया कर्नाटक में। सेलिब्रिटी ब्रांड वैल्यू में कौन सा खिलाड़ी शीर्ष पर रहा? तो इसमें शीर्ष स्थान पर रहे विराट कोहली और ये लगातार तीन सालों से शीर्ष पर रहे हैं। दूसरे स्थान पर हैं अक्षय कुमार। पिल्लोपी डफ एंड फेल्प्स के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की गई थी, तो याद रखिएगा डफ एंड फेल्प। पिल्लोपी गोल्डबर्ग किस संस्था की मुख्य अर्थशास्त्री थी जिन्होंने इस्तीफा की घोषणा की है? तो ये हैं विश्व बैंक की, तो इन्होंने इस्तीफे की घोषणा की है। और वहीं पर आईएमएफ की अर्थशास्त्री कौन है? भारतीय मूल की गीता गोपीनाथ। भारत का सबसे पहला मेट्रो रेल कहाँ पर बना? तो ये बना था कोलकाता में 1984 में। और अभी जो इसका नॉर्थ ईस्ट कॉरिडोर था उसका उद्घाटन किया किसने? रेल मंत्री पीयूष गोयल ने। 5.4 किलोमीटर उसकी लेंथ थी। आज के वीडियो से आपके लिए प्रश्न है, राड टू किस देश की मिसाइल है और इसकी रेंज कितनी है? केंद्रीय सूचना आयोग के नए चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर कौन बने? नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त यानी कि सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर कौन बने? पहला विधि आयोग किस वर्ष गठित किया गया था? डॉक्टर बी एल दत्तू किस संस्था के पूर्व अध्यक्ष थे जिनका अब निधन हुआ है? और एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप जो कि हाल ही में संपन्न हुआ नई दिल्ली में, तो इसमें भारत को कुल कितने स्वर्ण पदक मिले हैं? तो इन प्रश्नों के उत्तर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में देने हैं। वीडियो को समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आपके बेहतर भविष्य की शुभकामनाओं के साथ एक बार फिर से मेरा नमस्कार। जय हिंद, जय भारत और सबसे जरूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।